Everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक इंस्टेंटली बनने वाले भेल की रेसिपी। और क्योंकि भेल चाट खाना सभी को अच्छा लगता है और ये जो रेसिपी बनाऊंगी इसको थोड़ी मैं हेल्दी वे में बनाऊंगी। और आप लोग विंटर हो, समर हो, मानसून हो, सभी सीजन में इस भेल की रेसिपी को घर में ही बहुत ही इजीली और बहुत ही कम समय में लगभग टू मिनट में ही बना के खा सकते हैं। इस भेल की रेसिपी बनाने के लिए मैंने लिया है ये इंस्टेंट भेल, यानी ये हल्दीराम की इंस्टेंट भेल से बनाऊंगी आज की इस रेसिपी। देखिए इसके अंदर रहते हैं ऐसे पफ राइस, पीनट्स और ऐसे पपड़ी, जो पपड़ी चाट बनाने के लिए पपड़ी होते हैं वो भी रहते हैं, साथ में ही सेब वगैरह सभी रहते हैं। और थोड़ा बहुत इसके बारे में भी मैं आपको लोगों को बोल देती हूँ। और ये है फिफ्टी ग्राम की और इसकी प्राइस है टेन रुपीज़। फिफ्टी ग्राम में टेन रुपीज़ में ही मिल जाते हैं और इसकी एक्सपायरी डेट फाइव मंथ्स तक रहते हैं। देखिए आप लोग अपने मर्जी से ऐसे भी ये खाने में बहुत ही अच्छा लगते हैं, ऐसे भी सिंपल भी खा सकते हो। और अगर आप लोगों को कुछ इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करना है तो आप लोग ऐड करके भी इसकी टेस्ट थोड़ा अलग करके भी खा सकते हो। तो इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट है देखिए, पफ राइस जो हम लोग मूढ़ी बोलते हैं वो, और रिफाइंड पाल्मोलिन ऑयल है, बंगाल ग्राम लेंटिल्स है, रिफाइंड शुगर है, रिफाइंड व्हीट फ्लोर है यानी मैदा, ग्राउंडनट सभी है इसमें, सिनामन की क्लोव है, क्लोव और पाउडर, अजवाइन सभी है। और इसको ऐसे खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं और प्राइस वाइज भी बहुत ही रीजनेबल है। बट इसको मैं थोड़ा अलग तरीके से आज आप लोगों को बना के दिखाती हूँ। तो इस भेल की रेसिपी को बनाने के लिए ये देखिए मैंने लिया है हल्दीराम की दो पैकेट इंस्टेंट भेल की जो पैकेट है वो लिया है। साथ में ही इधर मैंने लिया है एक हाफ ऑनियन को ऐसे चॉप करके लिया है। ये है पुदीना और ये है केरी, क्योंकि मार्केट में अभी मिल रहे हैं रॉ मैंगो जो है ये थोड़ा पक भी गए हैं बट इसकी टेस्ट जो है ये खट्टा ही है। तो ये लिया है मैंने केरी यानी रॉ मैंगो। थोड़ा लिया है ये टोमेटो को चॉप करके, और ये है कोरिएंडर लीव्स, और साथ में ही हाफ लेमन जूस भी मुझे इस रेसिपी के लिए चाहिए। और इधर है रॉक सॉल्ट थोड़ा, ये ऑप्शनल है, अगर आ, कम ज़्यादा लगे मुझे बाद में मैं ऐड करूँगी। और साथ में ही थोड़ा चाट मसाला। तो आइए शुरू करते हैं इसको बनाने की प्रोसेस। लिया है इधर फर्स्ट कट के वन पैकेट जो भेल है इंस्टेंट भेल हल्दीराम की, उसको डाल दिया है।
मैंने सोचा था कि अगर कम हो तो इसमें मैं थोड़ा और एक पैकेट इसमें ऐड करूँगी, बट ये काफ़ी है क्योंकि मैं और शिवेन्ना ही खाने वाले हैं इसको। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, फर्स्ट इसमें जाएंगे जो कटी हुई टमाटर, आप लोग कम ज़्यादा क्वांटिटी में ले सकते हो। उसके बाद ये गई ओनियन, उसके बाद ये है रॉ मैंगो यानी केरी, ये बहुत अच्छा लगते हैं, आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिए इस रेसिपी के साथ। साथ में ही ये है पुदीना। पुदीना की ऐड करने से एक बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और रिफ्रेशिंग लगता है। और ये है धनिया। और अभी ऐड कर रही हूँ थोड़ा लेमन जूस और साथ में थोड़ा यूज़ कर रही हूँ इधर रॉक सॉल्ट, ये ऑप्शनल है। और साथ में ही थोड़ा चाट मसाला, ये भी ऑप्शनल है, बट अच्छा लगता है ऐसे मिक्स करने में। अभी सभी को मिक्स कर देती हूँ इस इसके साथ। और अगर आप लोगों को तीखा पसंद है तो आप लोग ग्रीन चिली भी इसमें ऐड कर सकते हो। ये अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं प्लेट में सर्व करके आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने प्लेट में सर्व कर दिया है और देखने में भी बहुत ही कलरफुल लग रही है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बना है। और अगर आप लोग चाहते हो तो इसमें बॉइल्ड पोटैटो भी ऐड कर सकते हो, तब भी टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसा लगा आप लोगों को आज मैंने जो दिखाया है आप लोगों को ये झटपट घर में ही बनने वाले भेल की रेसिपी जिसको मैंने बनाया है हल्दीराम्स की इंस्टेंट भेल से, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आगे भी मेरी ब्लॉग्स और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलिए। तो फिर मिलती हूँ मेरी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy and stay healthy.